नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज की जो रेसिपी है वो बहुत ही हेल्दी और टेस्टी होने वाली है, क्योंकि आज की रेसिपी हम चना दाल से बनाएँगे। जो चना दाल होती है वो बहुत ही हेल्दी होती है हमारे शरीर के लिए। यदि कमजोरी दूर करनी है आपने तो इस चने दाल का ज़रूर प्रयोग करें। मोटापा घटाने की बात हो तब भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं और इम्यूनिटी बढ़ाने की जहां बात आती है तब तो आप इसका ज़रूर सेवन करें। और डायबिटीज़ के लिए भी बहुत ही बढ़िया रहती है चना दाल। तो चलिए बना लेते हैं आज की चना दाल की रेसिपी कैसे बनेगी, चलिए देखते हैं। पहले हमने लेनी है चना दाल इस तरीके से, इसे हम मिक्सी में पीस लेते हैं। मिक्सी में अच्छे से इसका पाउडर बनाना है, जैसे बेसन होता है, बस बेसन ही कह लो, आपने इसका बेसन तैयार करना है। और इसको हम लस्सी वगैरह में डालकर या तो इसको पका लेंगे इसमें नमक मिर्च डालकर, या फिर आप इसकी कढ़ी बना सकते हैं। जो कढ़ी आप खाते हैं वही बस आपने बनानी है। तो उस कढ़ी से दोस्तों हम आज रोटी बनाएंगे। इसकी रोटी कैसे बनेगी चलिए वो भी आपको बता देते हैं। आपने लेना है आटा, यानी जितनी आप रोटी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप आटा ले लीजिए। मैंने लिया है यहाँ पर गेहूं का आटा तकरीबन एक बाउल। इसको छान लेते हैं। छानने के बाद दोस्तों इस तरीके से आपने जितने आटे की रोटी बनानी है उसमें डालना है आपने प्याज। प्याज मैंने इस तरीके से बारीक बारीक पहले ही कट कर लिया था, यानी चाकू से आप इसको कट कर लें और उसी को आप डालें। पतले पीसेस होने चाहिए, या तो आप ग्राइंड भी कर सकते हैं। ये मैंने चाकू से ही पतले पतले पीसेस कर लिए थे पहले ही। तो मैंने यहाँ पर दो प्याज लिए हैं इसमें छोटे वाले, और डालेंगे इसमें और दूसरे मसाले। इसमें लिया है मैंने दोस्तों, ये है आधा छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा साबुत वाला, एक चम्मच गरम मसाला। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें। मैंने यहाँ डेढ़ चम्मच नमक डाला है, बस वही बहुत है, या फिर आप अपने टेस्ट के अनुसार भी डाल सकते हैं नमक को। आप इसमें डालें थोड़ा सा काला नमक, यानी आधा छोटा चम्मच काला नमक डालें। काले नमक से टेस्ट दुगना होगा। और डालेंगे इसमें थोड़ा सा हींग, यानी आधा चम्मच छोटे वाला आप हींग डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे दोस्तों इस तरीके से अजवाइन। अजवाइन का आप एक बड़ा चम्मच डालें। अजवाइन को आप क्रश करके डालें। अजवाइन से जो आपकी ये रेसिपी बनेगी बहुत ही बढ़िया बनेगी। और यहाँ पर मैंने लिया है सूखा हुआ धनिया। आपके पास अगर हरा धनिया है तो उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें दोस्तों आप कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे हम एक चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर। इससे भी जो आपकी रेसिपी बनेगी आज की बहुत ही बढ़िया बनेगी। थोड़ा सा मैं इसमें ले रही हूँ जायफल। जायफल हमारे पेट के लिए बहुत ही बढ़िया रहता है।
जैसे आपके पेट में दर्द रहता है तो जायफल का ज़रूर यूज़ करें। हर रेसिपी में आप जायफल को डाल सकते हैं, बस आपने चुटकी भर डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा डालना है। हो गए दोस्तों हमारे मसाले पूरे। अब आपने सारी चीज़ों को मिक्स कर देना है अच्छे से। और इसमें डालेंगे दोस्तों जो हमने बेसन की कढ़ी बनाई थी वो डाल लें, इतनी डाल लें कि ये आटा अच्छे से गूंद जाए। इसमें मैंने यहाँ पर तीन कड़छी कढ़ी की डाली है इसमें आटे में। इसको हम अच्छे से मसल लेते हैं। जैसे हम मोयन डालते हैं आटे में, उस तरीके से आपने ये कढ़ी डालनी है और इसको अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद जैसे कि मेरे ये मिक्स हो चुकी है कढ़ी, अगर आपको ज़रूरत लगे तो इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी करके इसको गूंद ले। जैसे हम आटे की रोटी बनाते हैं, बस आपने उसी तरह से गूंदना है। ज़्यादा पतला आपने नहीं बनाना है, ना ही आपने ज़्यादा टाइट बनाना है इसको। बस इसी तरीके से आपने आटा सा गूंद लेना है, जैसे हम आटे की रोटी बनाते हैं। अब लेते हैं परात में ही प्लेथन, क्योंकि हमें इसमें प्लेथन की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसमें से लेते हैं थोड़ी सी लोई, जैसे हम रोटी बनाते हैं, रोटी जितनी आपने लोई ले लेनी है और प्लेथन पर लगाकर इस तरीके से इसकी रोटी बेल लें। ये मैंने अच्छे से बेल ली है। बेलने के बाद दोस्तों चाहे तो आप इसके पराठा बना सकते हैं या फिर इसकी रोटी बना सकते हैं। मैं अभी आपको चार तरीके की ये रोटी और पराठा बनाना बताऊंगी। तो पहले बना लेते हैं सिंपल रोटी। पहली हुई रोटी ये मैंने बेल कर रख ली है, दूसरी मैं रेडी करती हूँ। ये मैंने थोड़ा सा पेड़ा लिया है और गोल कर लिया है इसको। थोड़ा सा गड्ढा बनाते हैं इसमें और लगाते हैं इसमें घी, देसी घी मैंने इसमें लगाया है। आप चाहे तो कोई भी ऑयल लगा सकते हैं जो आप पराठे वगैरह में यूज़ करते हैं। थोड़ा सा घी लगाकर इसको बंद कर लेते हैं और इसको रोटी की तरह बेलते हैं। पहले बेलने के बाद ये रोटी मैंने बेल ली है। अब आपने क्या करना है, इसको रोटी की तरह बेल लेना है। बेलने के बाद दोस्तों आपकी दूसरी तरह की रोटी भी तैयार हो गई है। और अब लेते हैं तीसरे टाइप की रोटी। ये मैंने पेड़ा लिया है, इसमें भी मैंने घी इस तरीके से भर लिया है और इसको फैला लेते हैं रोटी की तरह। अब आधे पार्ट में आपने घी लगाना है, जैसे मैं लगा रही हूँ। घी लगाने के बाद अब इसको मोड़ लें। मोड़ने के बाद भी आधे पार्ट में दोबारा से आपने घी लगाना है और इसको फोल्ड कर देना है। फोल्ड करने के बाद आपने इस तरीके से बेलन से इसको फैला लेना है। ये अच्छे से फैल चुका है। अब बताती हूँ आपको चौथे प्रकार की रोटी। दोबारा से आपने पेड़ा लेना है और इसमें आपने घी भर लेना है, जैसे हमने पहले रोटी में भरा है। अब इसको फैला लेते हैं थोड़ा सा। फैलाने के बाद इसको चकले पर दोबारा से फैला लेते हैं। अब इसमें सारे में आपने घी लगाना है। पहले हमने आधे में लगाया था, अब हमने पूरे में लगाना है इस तरीके से। और दोनों साइड इस तरीके से मोड़ लें। मोड़ने के बाद भी घी लगाना है और दोबारा से दो तरफ से मोड़ लें। अब इस पे भी प्लेथन लगाकर इसको फैला लेते हैं बेलन से। तो ये हो गया हमारा चकोर साइज। अब हम इनको सेकेंगे। हमने चार प्रकार की रोटी बनाई है, हम इनको अब सेकेंगे। चलते हैं अपनी गैस पर, तावा गरम कर लेते हैं पहले। गरम होने के बाद जो हमने रोटी बनाई थी पहले वो डाल लेते हैं और इसको सेक लेते हैं। इसमें दोस्तों प्याज है और भी बहुत सारी हेल्दी चीज़ें हैं, बहुत ही बढ़िया रहेगी आपकी बॉडी के लिए। दोनों तरफ से आप सेक लें। सेकने के बाद इसको तावे से उतार कर अच्छे से सेक लें, जैसे आप रोटी सेकते हैं। ये देखिए, ये हमारी बन गई रोटी। अब ये हमारी रोटी सिक चुकी है। इसको हम रख लेते हैं प्लेट में और इसके ऊपर हम इस तरह से घी लगा लेते हैं। घी लगाने के बाद आपकी ये रोटी तैयार है खाने के लिए। अब हम दूसरी भी इसी तरीके से रोटी बना लेते हैं, जो हमने दूसरी बार तैयार करी थी, अंदर घी डाला था हमने। इस तरीके से आपने वो भी सेक लेनी है। दोनों तरफ से सेकने के बाद आपने इस पर लगाना है घी। घी लगाएं या ऑयल लगाएं, वो आपकी मर्जी है जिसमें आप इसको सेकना चाहते हैं। तो ये भी हमारी रेडी हो गई है। इस पर भी आप घी लगा सकते हैं सेकने के बाद। अब आई तीसरे प्रकार की रोटी की बारी। तीसरे प्रकार की जो रोटी बनाई थी हमने वो ट्रायंगल रूप में बनाई थी। तो ट्रायंगल वाली भी आपने इसी तरीके से सेक लेनी है और स्क्वायर वाली भी आपने इसी तरीके से सेक लेनी है। तो सारे के सारे आपकी रोटी और पराठे इस तरीके से सिक जाएंगी। तो दोस्तों आप भी इस तरीके से अपने घर में पराठा बना सकते हैं, रोटी बना सकते हैं। बहुत ही नरम रोटी है, पराठा है, आप बच्चों को टिफ़िन में भर के दे सकते हैं। ये कहीं बाहर जा रहे हैं तब भी इनको बनाकर रख सकते हैं और ले जा सकते हैं। ये देखिए लेयर इसमें बहुत ही अच्छी पड़ी है, बिल्कुल नरम है, टाइट बिल्कुल भी नहीं बने हैं, बहुत ही टेस्टी बने हैं। इनको आप चाहे तो अचार के साथ खा सकते हैं या फिर चटनी के साथ खा सकते हैं या दही के साथ खा सकते हैं, मक्खन के साथ खा सकते हैं या फिर चाय के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये हमारी रेसिपी कैसी लगी? अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और ये रेसिपी आप कब बना रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। धन्यवाद दोस्तों।